Good morning student. Today we are study lesson number one, What, where, how and when. इससे पहले वाले वीडियो में हमने थोड़ा सा इस लेसन के बारे में जाना था कि क्या है इस लेसन में। थोड़ा सा पढ़ा था कि इंडिया नाम नाम कैसे आया, लोग कहाँ रहते थे, है ना, क्या खाते थे और किस तरह से एग्रीकल्चर सेटल हुआ। अब हम इससे थोड़ा सा आगे करते हैं। आगे करते हैं मीन्स सबसे पहले तो हम ये पता करते हैं कि हमें पता कहाँ से चला कि लोग किस तरह से थे, है ना, कि कहाँ रहते थे, क्या हो रहा था लोगों के साथ। अबे क्वेश्चन आता ना दिमाग में, मैम आपको कैसे पता कि यहीं पर स्टार्ट हुआ था, या फॉरेस्ट में इस तरह से खाते थे, या हमारा जितना भी प्लानिंग है भारत नाम आया है तो हमें पता कैसे चला, है ना। क्या वहाँ के लोग अभी तक जिंदा हैं क्या? नहीं ना, यही क्वेश्चन आता ना, अभी तक तो कोई है ही नहीं। Then what is the sources, हम सबसे पहले क्वेश्चन आता है ना दिमाग में। आज उसी क्यूरियस को थोड़ा सा शांत कर देते हैं कि हमें पता कैसे चला, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं, हमारा टॉपिक आज का है finding out about the past, कि पास्ट के बारे में पता करना, ठीक है। सबसे पहले हम लेते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट। मैन्यूस्क्रिप्ट क्या है, इससे हमें पास्ट के बारे में काफ़ी कुछ पता चला है। मैन्यूस्क्रिप्ट जो है लैटिन वर्ड था जिसका मीनिंग होता है, लैटिन वर्ड मेन्यू से लिया हुआ है, है ना। मेन्यू का मीनिंग होता है हैंड, मीन्स हाथ से लिखा हुआ। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिली हैं जो कि हाथ से लिखी हुई हैं। ये क्या है, बुक है। तो book written long ago, they are hand writing book, means एक ऐसी बुक मिली है हमें जो कि किससे लिखी हुई है, हाथ से लिखी हुई है। और आ, ये काफ़ी मिली है, काफ़ी पुराने टाइम की बुक्स मिली हैं हमें। तो ये क्या कहलाती है, मैन्यूस्क्रिप्ट। मैन्यूस्क्रिप्ट का मीनिंग हुआ मीन्स हाथ से लिखी हुई बुक्स जो कि पुराने टाइम पर हमें मिली है। लेकिन क्या उस वक्त कागज थे, पेपर्स अवेलेबल थे क्या? नहीं थे ना, पेपर्स तो अभी इन्वेंशन हुआ है। देन तब पहले स्टार्टिंग में किससे लिखते थे वो थोड़ा सा जानते हैं। तो ये जो बुक्स लिखी जाती थी, they are usually written on palm leaf और on the specially prepare bark of a tree known as birch. मतलब ये किस पे लिखी जाती थी, ये जो बुक थी ये लिखी जाती थी पाम लीफ पर। पाम ट्री जो आता है उसकी लीफ पर ये बुक्स लिखी जाती थी, और मेनली ब्रिज जो है उसकी छाल पर, आ, तने को कट आउट करके उसके आसपास जो तने के आसपास जो रहती है बार्क, वो मतलब तने की जो छाल होती है उस पर ये बुक्स लिखी जाती थी। तो मेनली पाम लीफ पर लिखी जाती थी, मतलब पाम के पेड़ के पत्ते पर लिखी जाती थी, या फिर जो ब्रिज है जो कि हिमालय में मिलता है इस तरह का पौधा, उसकी तने की छाल पर इस बुक को लिखते थे। और किससे लिखते थे, हाथ से उस पर लिखते थे। तो इस तरह की जो बुक मिलती हैं उन्हें हम कहते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट। क्या कहते हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट। अब ये जब वर्ड कभी भी आएगा तो आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए, मैन्यूस्क्रिप्ट मीन्स बुक जो कि हैंड रिटन लिखी हुई है, या तो पाम लीफ पर लिखी हुई है या ब्रिक की बार्क पर लिखी हुई है, ठीक है। ये स्पेशली सिक्स से हम स्टार्ट करते हैं हमारा सोशल साइंस तो नेक्स्ट टाइम हम आपको डिस्क्राइब नहीं करेंगे कि मैन्यूस्क्रिप्ट क्या है। मैन्यूस्क्रिप्ट आते ही दिमाग में नाम आते ही दिमाग में याद हो जाना चाहिए कि बुक जो कि पेड़ पर पाम लीफ पर लिखी हुई होगी, वो बुक्स उससे हमें पता चला है। ठीक है तो इस तरह की कई बुक्स मिली हैं जिससे हमें History के बारे में पता चला है। लेकिन क्या सारी बुक्स अवेलेबल हैं क्या? नहीं। Many many manuscript were eaten away by insect और डिस्ट्रॉय। क्या हुआ कि बहुत सारी जो इस तरह की बुक थी वो क्या है, इंसेक्ट द्वारा खा गई गई, ख़त्म कर दिया गया और वो क्या हो गई, खत्म हो गई। तो ऐसी बहुत सार बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो अवेलेबल है उसके द्वारा हमें पता चला है। Manuscript were written on the variety of subject. अब हमने ये तो पढ़ लिया कि मैन्यूस्क्रिप्ट इस तरह से बनी होती है और इस तरह से अवेलेबल थी, लेकिन अब उस पर लिखा क्या क्या मिला है हमें वो थोड़ा सा जानते हैं। तो अब इसमें क्या क्या मिला है हमें ये देखते हैं कि फर्स्ट तो है रिलीजियस बिलीफ एंड प्रैक्टिस। वहाँ के धर्म के बारे में मिला है कि वहाँ के लोग क्या क्या बिलीव करते थे, उनके कस्टम क्या थे, किस तरह से धर्म को मानते थे और क्या वो कस्टम फॉलो करते थे और किस तरह से धर्म को फैलाया है। तो ये सारा रिकॉर्ड इस तरह की बुक में मैन्यूस्क्रिप्ट पे हमें मिला है। Second, the lives of the kings, लो राजा किस तरह से रहते थे, है ना, राजा के बारे में जितना भी डिटेल है वो सब इसके ऊपर लिखा हुआ रहता था। मेडिसिन एंड साइंस, जितने भी उस टाइम पर मेडिसिन यूज़ की जाती थी या साइंस किस तरह से डेवलप हो रहा है वो सब इसके बारे, इन सब के बारे में भी उस पर लिखा हुआ था। Epics, poem and play, even आपके उस वक्त क्या पोएम बोली जा रही है, क्या एपिक्स हैं एंड किस तरह से लोग खेलकूद खेलते थे, वहाँ पर प्ले किस तरह से करते थे, इन सब के बारे में भी हमें मैन्यूस्क्रिप्ट पर डिटेल में मिल जाता है और वो आज तक भी हमारे पास अवेलेबल हैं। तो एक बहुत अच्छा सोर्स है हमारी History के लिए मैन्यूस्क्रिप्ट, जिससे हमें पुराने टाइम पर क्या होता था इन सब के बारे में पता चलता है। अब पहले तो मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ लिया कि हाँ इससे पता चलता, और क्या है हमारे पास सोर्स, तो दूसरा सोर्स है हमारा इंस्क्रिप्शन। अब ये भी वर्ड नया है ना आपके लिए कि इंस्क्रिप्शन क्या है। एक तो मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ लिया, मीन्स बुक समझ में आए, पत्तों पर लिखी हुई बुक है ना, ये समझ में आ गया। कौन से पत्तों पर, पाम लीफ पर, है ना, तो वो तो समझ में आ गया। अब सेकंड पढ़ते हैं हम इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन क्या है? Writing engraved on hand surface such as stone और मेटल। मीन्स कहाँ पर लिखा हुआ है? स्टोन और मेटल पे लिखा हुआ है, या तो किसी पत्थर पे लिखा हुआ है या कोई मेटल प्लेट पे लिखा हुआ है। और लिखेंगे कैसे? क्या हाथ से लिख देंगे? नहीं, इसको लिखने के लिए हमें स्पेशल गढ़ाई की जाएगी, है ना। पत्थर पर क्या इजीली लिखा जाएगा क्या? नहीं ना, उससे लिखने के लिए स्पेशल तरीके से लिखना पड़, खुदाई करके लिखना पड़ेगा। तो इस तरह से अगर खुदाई करके किसी स्टोन या मेटल पे लिखा हुआ है तो उसे हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं, ठीक है।
मतलब मैन्यूस्क्रिप्ट माने बुक जो कि पेड़ के पत्तों पाम ट्री पर लिखी पाम लीफ पर लिखी हुई है और इंस्क्रिप्शन माने पत्थर पर या मेटल पर लिखा हुआ। पत्थर और मेटल पर हमने खुदाई करके जो लिखा है उसे हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं, ठीक है? बहुत सारे इंस्क्रिप्शन मिले। इंस्क्रिप्शन आप भी इजीली देख लेते हैं, देख सकते हैं। जैसे आप कोई पुराने प्राचीन मंदिर पे जाते हैं, ठीक है? अगर बहुत पुराना मंदिर है देन वहाँ पर कुछ पत्थर पे लिखा हुआ दिखाई देगा। हो सकता है वो रीडेबल नहीं हो मीन्स रीडेबल नहीं हो मीन्स कि हो सकता है वो मतलब धुंधला हो गया हो या उस पर जो लैंग्वेज लिखी है वो हम रीड नहीं कर सकते, लेकिन वो दिखा, लिखा हुआ दिखेगा आपको कि कुछ लिखा है, मीन्स उस मंदिर के बारे में पत्थर पर कुछ लिखा है, ये आप इजीली देख सकते हैं। तो इसे हम क्या कहते हैं? इंस्क्रिप्शन कहते हैं। अब कभी भी कोई पुराने मंदिर पे जाएँ तो इंस्क्रिप्शन जरूर देख के आना कि उस वक्त पर वहाँ पर क्या लिखा है। कुछ मंदिरों में उसको ट्रांसलेट कर दिया गया है और पास में एक बोर्ड भी लगा देते हैं कि इस पर क्या लिखा हुआ है, इस पत्थर पर पर्टिकुलर क्या लिखा हुआ है, है ना। देन अब दूसरा हम देखते हैं कि अब ये तो देख लिया इंस्क्रिप्शन क्या होता है, अब इस पर लिखा क्या किया जाता था, है ना। तो order of the king, king का जो भी ऑर्डर हुआ करता था उस टाइम पर किंग ने कुछ ऑर्डर दिया है तो उसको लिख देते थे कि पर्टिकुलर मंदिर के बाहर लगाए तो मंदिर में किस तरह का ऑर्डर दिया था या राजा को किस तरह का ऑर्डर दिया हुआ है, है ना। तो चौराहे पर कोई पर्टिकुलर फोर्ट है उसके बाहर, तो जो भी ऑर्डर होता था कई बार वो लिखा था जाता था। लाइफ ऑफ द पीपल, अब लोगों की लाइफ कैसी थी वहाँ पर उस टाइम पर, लोगों की लाइफ कैसी थी, मीन्स किंग की, क्वीन की या अदर जो लोग थे उनकी लाइफ के बारे में भी, भी हमें इंस्क्रिप्शन पर लिखा हुआ मिलता है। Record of victories in battle, युद्ध में जितनी भी जीत हुई है इन सब का इंस्क्रिप्शन से हमें पता चलता है। पत्थरों पर गुदवा कर लिखा लिखा जाता था कि इस तरह वहाँ पर हमने जीत हासिल की, इस राजा ने वहाँ पर जीत हासिल की और उस राजा को हराया। तो इन सब के बारे में हमें पता चलता है और ये कई बार हमें इजीली फाउंड हो जाते हैं या कई बार खुदाई करने पर निकलते हैं। अब दो हमने पढ़ा, मैन्युस्क्रिप्ट एंड इंस्क्रिप्शन। थर्ड है टूल्स हैं, वेपन्स है, पॉट एंड कॉइन। हाँ, पॉट, कॉइन, सिक्कों से भी हमें पता चलता है कि उस टाइम पर क्या होता था। कई बार पॉट मिलते हैं, मिट्टी के बर्तन मिलते हैं, वेपन्स मिलते हैं, हथियार मिलते हैं, टूल्स मीन्स औजार मिलते हैं। ये सब भी हमें बताते हैं कि उस टाइम पर कैसे होता था, क्या काम होता था, लोग कैसे रहते थे। तो इन सब के थ्रू भी हमें History के बारे में पता चलता है कि जैसे किस राजा के शासन, कॉइन्स जो थे वो अलग-अलग राजाओं के टाइम पर अलग-अलग कॉइन्स हुआ करते थे, तो उससे हम टाइम पीरियड पता करते हैं कि इस राजा ने इस तरह के कॉइन्स बनाए। पहले नहीं बोलते थे कॉइन्स मतलब अगर आप सीरियल देखते हो तो इतनी स्वर्ण मुद्राएँ दे दी जाएँ तो स्वर्ण मुद्राओं पर पर्टिकुलर राजा का नाम चिन्ह होता था, तो उससे भी हमें हमारी History के बारे में पता चलता है। कई बार खुदाई करते हैं तो हमें पोर्ट्स मिलते हैं, हथियार मिलते हैं, तो उससे हम उस टाइम पीरियड का पता करते हैं कि उस टाइम पीरियड पर क्या होता था। तो इस तरह से हमने देखा कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हम फाइंड आउट करते हैं कि हमारी History में क्या हुआ, हमारे पुराने टाइम पर क्या होता था। ठीक है, अब ये मिलते कहाँ हैं, जैसे tools, weapons, remain of the building, painting and sculpture. Means कई बार कुछ मूर्तियों के थ्रू पता चलता है हमें, है ना, कई बार पेंटिंग के थ्रू पता चलता है, और कई बार बिल्डिंग पूरी की पूरी आ, अंदर दब गई है, बाद में जब खुदाई होती है वहाँ पर तो वो सारी बिल्डिंग निकलती है और वहाँ से मिट्टी के बर्तन या कॉइन इस तरह से निकले हुए रहते हैं, उससे हमें पता चलता है कि ये है। अब बट निकले हैं then पता कौन करेगा? क्या आप और हम उनको देख के पता कर पाएँगे कि ये कॉइन कब के हैं? होगा क्या पॉसिबल? या टूल्स हमें कोई दे दे तो हम क्या पता कर पाएँगे ये टूल्स कब का है? नहीं ना, हम तो आज से दो साल पुराना भी नहीं पता कर पाएँगे, हम तो उसकी शाइनिंग देखेंगे, अगर शाइनिंग अच्छा कर रहा होगा मैम ये आज ही बना होगा, शाइनिंग कम होगा तो हम बोल देंगे पुराना होगा, है ना, बस यही पता कर पाते हैं। तो कुछ लोग हैं पर्टिकुलर जो कि पता कर पाते हैं कि कितने टाइम पुराना है, तो उन्हें क्या कहते हैं, those who study these object, जो इन ऑब्जेक्ट की स्टडी करते हैं, क्या ऑब्जेक्ट, टूल्स, वेपन, इन सब की स्टडी करते हैं, उन्हें आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। ये एक पर्टिकुलर सब स्टडी करते हैं जो भी हमारी History में स्टडी किया जाता है, इंस्क्रिप्शन का, मैन्युस्क्रिप्ट का, टूल्स का, कॉइन्स का जो स्टडी करते हैं और हमें बताते हैं, उन्हें हम आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। तो आर्कियोलॉजिस्ट याद रहेगा ना आप, जो History के बारे में हमें बताते हैं, History सब्जेक्ट के बारे में स्टडी करके हमें बताते हैं। तो अब कई बार हमारे पास दबी हुई मूर्तियां निकलती हैं, या नालंदा को अगर हम देखें तो पूरी की पूरी यूनिवर्सिटी दब गई थी, जो कि बाद में अब फाइंड आउट हो रही है। तो वहाँ पर सारा जो स्टडी, वहाँ पर जो भी मटेरियल मिला है, वहाँ की ईंट मिली है, पोट्स मिले हैं, कॉइन्स मिले हैं, तो उन सब की स्टडी करके आर्कियोलॉजिस्ट ही हमें बताते हैं कि ये कितने टाइम पुरानी थी और वहाँ पर क्या होता है। ठीक है, तो कई बार मूवीज़ में भी जो हमारी History पे बनी हुई मूवीज़ होती हैं उनमें आर्कियोलॉजिस्ट को बताते हैं, उनके पास छोटे-छोटे से ब्रश रहता है, कुछ उठाने का टूल्स रहते हैं ताकि वो फाइंड आउट कर पाएँ कि ये कितना पुराना है। तो आइंदा से आप इस तरह की कभी मूवी देखें तो देखना कि आर्कियोलॉजिस्ट किस तरह से काम करते हैं। तो ये सारे सोर्सेस थे जिससे हमें हमारी History के बारे में पता चलता है। अब थोड़ा सा देखते हैं कि ये क्या-क्या करते हैं archaeologist. Look for bones of animals, birds and fish. ये क्या है, जब भी पता करते हैं तो कभी भी जानवरों की हड्डियां भी मिल जाएं उनसे भी पता करते हैं कि ये कितने पहले के जानवर थे।
बर्ड्स मिल जाती है, फिश मिल जाती है दबी हुई, तो उनको भी स्टडी करते हैं। इसके अलावा क्या करते हैं, to find out what people ate in the past. अब इनसे ये क्या पता करते हैं कि ये कितना पुराना है और पास्ट में लोग क्या खाते हैं। इसके अलावा remaining of plant survive regularly, means animals तो हमें मिल जाते हैं, उनकी हड्डियाँ मिल जाती हैं, फिश दबी हुई कई बार मिल गई हैं, बट प्लांट्स जो हैं वो बहुत कम हो पाया है कि कोई उस टाइम का प्लांट्स मिले, ठीक है। तो प्लांट्स का स्टडी करना बहुत टफ होता है, आ, मिलते ही नहीं है, तो इसलिए प्लांट्स का स्टडी कम हुई है। बाकी अदरवाइज एनिमल्स, बर्ड्स और इन सब के बारे में हमने पता किया है, फाइंड आउट किया है। और इवन आर्कियोलॉजिस्ट इतने एक्सपर्ट होते हैं कि अगर उस टाइम पर कोई ग्रेन जल गया है और जला हुआ भी कोई ग्रेन बचा है तो ये उस पर भी स्टडी करते हैं। सपोज अगर वीट है, गेहूँ है, वो जल गया था उस टाइम, कोई जल के बचा हुआ एक, एक दो दाने जो बचे हैं उसकी भी ये स्टडी करके देखते हैं, फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि ये किस टाइम पीरियड का था और उसको कनेक्शन आपस में कनेक्ट करते हैं और हमें उसके बारे में बताते हैं। तो काफ़ी डीप स्टडी होती है, एक तरह से जासूस कह सकते हैं आर्कियोलॉजिस्ट को हम। क्या होते हैं कि जासूस होते हैं जो कि History का फाइंड आउट करते हैं, पता करते हैं कि History कहाँ से आई है, ठीक है। अब आया समझ में आर्कियोलॉजिस्ट क्या होता है और हमें किस सोर्स से पता चलता है? क्लियर हुई ना पिक्चर कि हमें कैसे पता चलता है? अब आगे स्टडी करते हैं। नेक्स्ट है हमारा topic what do date means. अब History में आप ऑलमोस्ट ये पढ़ेंगे कि कुछ डेट लिखी हुई रहती है, है ना, वहाँ से हमें कनेक्ट करना पड़ेगा कि ये डेट कब की है। अब दो तरह से डेट लिखी रहती है, या तो ईयर जैसे 2020 सीधा लिखा है तो 2020 पढ़ लिया, लेकिन कुछ डेट के आगे बीसी लिखा रहता है, है ना, आ, या फिर एडी लिखा होगा, तो हम वहाँ कंफ्यूज होते हैं ये क्या है एडी और बीसी, है ना। तो इसको पढ़े, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। Year are generally assign, assign to the birth of Jesus Christ. तो ईसा मसीह, जीसस क्राइस्ट जानते हैं ना आप सभी, ईसा मसीह के जन्म से पहले और पहले के बाद। ईसा मसीह का जन्म मीन्स वहाँ पर हमारा फिक्स हो गया कि वहाँ से हम डेट पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो उनके बर्थ से, बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट से पहले वाले जितने भी ईयर थे उनके आगे हम बी सी लगाते हैं। B, B C means before Christ, ठीक है। मतलब ईसा मसीह का जन्म जब हुआ है वो ईयर हमने, अ, उसमें बेस माना है, उससे पहले वाले को हम बीसी लिखते हैं, बिफोर क्राइस्ट, और उसके जितने भी ईसा मसीह के जन्म के बाद जो हैं उसके पीछे हम एडी लिखते हैं। उस ईयर के पीछे क्या लिखते हैं, एडी लिखते हैं, मीन्स एनो डोमिनी, ठीक है। मतलब ईसा मसीह का जो जन्म हुआ था उस ईयर को हमने एक बेसिक माना है कि वहाँ से पहले और वहाँ से बाद की स्टडी करते हैं, ठीक है। अब बीसी मीन्स उनके जन्म के, बिफोर क्राइस्ट मतलब उनके जन्म के पहले वाले ईयर।
और एडी मीन्स उनके जन्म के बाद वाले ईयर। थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करूंगी। जैसे एग्जाम्पल अभी हमारा लेते हैं 2020, तो ये 2020 क्या है, ईसा मसीह के जन्म को 2020 ईयर्स हो चुके हैं, ठीक है, ये तो क्लियर हुआ। बट अगर कहीं लिखे 200 बीसी, ठीक है, तो 200 बीसी को अगर हम आज से काउंट करना चाहें तो ये क्या हुआ, 2020 तो अभी चल रहा है, ईसा मसीह का जन्म तो 2020 इयर्स पहले हुआ था, और बीसी मीन्स उससे भी पहले, तो हम 2020 को 200 में ऐड कर देंगे, मीन्स हम कितने साल पहले की बात कर रहे हैं, 2220 इयर्स पहले की बात कर रहे हैं। क्योंकि बीसी मीन्स क्या हुआ, बिफोर क्रिस्ट, मतलब ईसा मसीह के जन्म के दो, दो सौ साल पहले की बात कर रहे हैं। तो आज अगर हम उसका टाइम पीरियड देखें तो आज कितने हो गए, बाईस सौ बीस साल, means two two thousand two hundred twenty years आज हो गए। ये आया समझ में? बीसी मीन्स ईसा मसीह के जन्म के पहले और एडी मीन्स उनके जन्म के बाद वाले ईयर, ठीक है। तो इस तरह से हम हमारे History में आगे डेट को भी देखेंगे, ठीक है। और जब भी अब स्टडी होगी तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि बर्थ के पहले और बर्थ के बाद, बीसी जहाँ लिखा हुआ रहे आपको क्लियर होना चाहिए कि बर्थ के पहले के, ईसा मसीह के जन्म के पहले की हम बात कर रहे हैं। क्लियर स्टूडेंट? नेक्स्ट वीडियो में आप फिर मिलेंगे। मुझे लगता है History आपको समझ में आ रही होगी और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी लग रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Good bye.